हेलो फ्रेंड्स आम जग्दीज एक स्टॉक ने आपको काफी परिसान किया होगा इसका नाम है पॉली कैप तो पिछले वीक में स्टॉक ने जो है एक 25% की फॉल दिखाई है जहां मार्केट अल्टाम हाइप है यह स्टॉम करेक्शन हो रहा है ऐसा क्या डेफलेपेंट हो रह सकता है इस्टॉक में क्या लेक्योर क्यों गिर रहेustALK में जो हमारे पास कोश्टन या किस तरय रहा है इसमें आपको क्या लगता कहा तक गिर जकता है में टेके आडिने से कहा होता देखिए काफी लर्णिंग मिलेगा ऐसा आने से आप किसी और स्टॉक पर लगा सकते हैं जब काफी फ्यूचर में ऐसा कुछ होता है तो पुछ रहा है तो 50,000 वो इंवेस्ट कर जाता है आज इस मूविंग अपना क्या करना चाहिए प्रतिक जी बोलते हैं एड़िंग पॉली कैप पॉर्फोलियो हेलो सर कुड़ प्लीज गाइट रिगार्डिंग पॉली कैप स्टॉक अंबर जी पूछते हैं इसे बहुत सारे हमारे पर स्क्राइब हुए है तो यह इस पर मनाने वाले थे लेकिन डिटू जो है हमने इसको लेट मना रहा है लेकिए आपको पूरा अनले से मिलने वाला है क्या करना चाहिए इस कंडिशन में तो से पहले आप देखों कि यह सब आपको दिखेगा कि इसको तो अपनी जो डिसपांस है एकंडव को सम्मीट किया है तो इसमें जो है जिस तरह से आप डेकोड करेंगे तो आप और देकोई सब डैवलेपरंट चर् engag इसम्में News क्या है साथ से पहले मापा दातों की कंपनी म्हा करती है कंपनी polycap यह आप पहली बार उस company को जानने को से करते हैं तो polycap is the leading is India's leading manufacturing of cables and wires allied products such as UPVC conduits and locks and clans. यह cable film में काम करती है. electrical equipment, electrical components और cable film में काम करती है. इसके बाद के इंवेस्टर काफी पैसा बना है और यह company भी जो है अच्छा कासा पैसा बना कर दे रहती है और यह company आप IPO टाइम से देखेंगे तो company ने 53800 पैस था खूला तर 645 पे 21 पर से गें था उसके बाद stock अभी भी जो है current price पे भी 640 पर से गें दिखा चुका है तो आप दो इसमें लिखा हुआ है मैं तब परके बताता हूं preliminary analysis suggests unaccounted cash sales, cash payments for the unaccounted purchase, non genuine transport and subcontract expenses of suppression of taxable items जिसमें बताया गया है कि unaccounted cash sales हुई है 10 billion मतलब कि एक तस देखा है तो 1000 crore का सपास not recorded the books, unaccounted cash permit किया गया है more than 4 billion, 400 crore का, made by distributors on behalf of polycap, 1 billion of non genuine expenses are some of the allegations against the company these are the allegations लगा गया है, तो company कहना है कि यह साब जो allegations है, company ने, IT ने rate डाला, उन्होंने बहुत सारे offices पे searches किया है लेकिन कुछ return में अभी तक नहीं आया है, और company confident है कि हमारी finances strong है, fundamentals of impact ने आएगा और जिस तर से corporate governance पे शुरीज किया गया है, तो इस पे भी company deny कर रही है, आप यहाँ परहेंगे तो आपको लिखा हुआ है वाल थे post searches preceding will take its own courses, the company will continue to fully cooperate with the IT department, there is no material adverse impact of financial portion of the company, company shall continue to inform the stock system time-time, और यहाँ पर लिखा हुआ है, तो इस एthical and law-abiding company and follows the best corporate governance practices, तो company अभी भी जो है, अपने point पे जो है, confident है कि हमने कोई bad practice ने किया है, लेकिन market में क्या होता है, seller rumor और buyer news, या buyer rumor seller news, तो जब rumor रहता है तो उसी समय price correct कर जाता है, और उसके बाद जब news clarity आती है, तो फिर उदिए जए price settle कर जाता है, तो आप देख रहे हैं कि इसमें जो price म आस-पास फॉल हो चुकी है, पहले तिन stock 10% से गिरा, उसके बाद जो है, वो further जो है आपको, further जो है 20-25% का fall हुआ है, तो stock अपने high से देखा जाए, तो काफी fall हुआ है, ये fall आप देखिएंगे तो यहां से हम देखते हैं, यहां से यहां तक का जब fall है, वो almost 33% का सबसे है, अब हमारी नजर है कि इस पर result कैसा आता है, 18th, 19th के बीच में result आ सकता है, तब ही जो है, इस निगेटिविटी में जो है, जो बहुत सा रबोकर ने प्राइस टागेट हो कट किया है, जो पहले 5800 का सपास था, वो टागेट को रिदूस करके 43 ने कर दिया गया है, जो उनकी और इसमें जो है, कुछ जिनका एक बड़ा पोजिशन था, उनने स्टेक भी कम किया है, यूस बेस्ट कंपनी है, क्याप्टल गूरू गूरू ने जो 337 करोर का पोजिशन जो है, एक्जिट किया है, 30095 है, इस आर दा न्यूज और डेवलपेंट एन इंपक्ट उन देशेर अब हम जिसस करेंगे कि अभी हमें क्या लगता है कि या और कितना गिर सकता है, साथ से पहले हम स्टॉट परे देखें हैं, तो आदेखो की अमने इस पूरी रैली को पूरी रैली को मैं क्विशन प 그렇게 किया है कि सब से स्ब्सेंस से प्कुना कर्क्ट वहू है वहां से अभी तक का जो रैली हुई है इसका जिए हम डेटेस में करेक्शन देखे हैं तो हम देख रहे हैं कि 23.6% से वो निचे टेट कर रहा है और एक सपोर्ट आता है 38% का जो कि आपको यह स्टॉक को दिखा रहा है कुछ 3750 का सपास उसका एक सपोर्ट दिख रहा है और अभी आप देख स्टॉक एक कूशल सपोर्ट पर ख़रा है ऐसा लेवल खुड़ा है जदी उसकी निचे क्लोज करता है तो मार्केट में जो है उस स्टॉक में जो है करेक्शन और एक्सटन कर सकता है तो अभी अभी आप देखना है कि फर्दर कोई निगटिव और निज ना आ जाए तो वी वीकसे है वीक्ले कंटिन्यू हो रही है एक डेली पर देखें टेली पर जो एक इस दिन जो है वो तैन पर्षान का लोड़ सक्रीप मना था उसके आग्ले दिन पहुझ किया उसके तीसे दिन जो है गाप ता जबने जो आई टी कप पर आईएटी ने जो है प्रेस страш किया था तो उस समय जह हूँ 20% के पास जो है गाप्टन हुआ था फिर वह स्टॉक और 10% कि रहा फिर थोड़ा से रिकावरी किया है इस तरह से मुम्मेंट देखा जा रहा है स्टॉक में कि यह आपको पॉर्ट टेक्निकल सेटफ है हमारा तो स्टॉक जो है एक ऑफट शोल जो में चला गया है अब इसमें कितना वीकनेस और हम देख सकते हैं इसके लिए हमने आपके पास जो है टीटेल लैसे करके ले हो लेकर है हम तो मुझे रहता है कि पॉली क्याप जो है अभी टेट कर रहा है तो मिझे लेता है कि स्टॉक में 3700 कूशिल सपोर्ट है जब तक इस प्राइस के ऊपर ट्रेट कर रहा है तो यह हम बोल सकते हैं कि प्राइस हो चुका है इसकी निचे क्लोज करेगा तो इसमें करेक्शन और शार्प आ जाएगी वह 3625 & 315 जो तक अट कर सकता है और इसमें ह आप यह देखके पैनिक नहीं होना है यह हमने एडवर्स कंदिशन दिया है क्योंकि हो सकता है कि वीडियो इनने से बनाने में टाइम लगे और यह प्राइस में करेक्शन आती है नेक सपोर्ट आप डोड़ते हैं यह लेवल आप यूज कर सकते हैं इसमें जो अपसाइड ह है तो स्टॉक जो है फाइज से वाइसे फेटी टू हंट जा सकता है अभी हमें देखना है कि 3700 के यह स्टॉक क्लोज नहीं करना चाहिए क्लोज करेगा तो वीक्नेस एक्सेंड करेगी और हमारे दिये हो लेवल की तरफ शेफ्ट करेगा तो अभी क्या करना चाहिए तो अभी आपको देखना है कि क्या आपका कंसर्ट्रेशन कैसा है आपके पूर्टफियों कितना बड़ा स्टेक लेखा तो आपको जरूर जो है वहां पर रिस्क मैनेज करना चाहिए अपना पूजिशन तो रिडूस करना चाहिए क्योंकि आप आपको बहुत ज्यादे लोकेशन महाप होगा तो आपके पूरा पूर्टफोलियो को रिटन खराब कर सकता है ज़िए आपने अच्छे से डैवर्सिफाई किया है और एक्कोल दिया हुआ है तो हो सकता है कि इसमें जो फॉल है और स्टॉक वाइस आपको दिख रहा होगा ले है उसी प्रपोर्शन आप थोता कॉंटेड्यूस कीजिए पूरा मत बेचे को कंपनी में एक अच्छी बात है कि कंपनी के फ्राइन से काफी स्ट्रॉंग है आप देखेंगे तो कंपनी की जो हर इक पॉइंट पर जो है कंपनी स्टेंड करती है सेक्टर लीडर है कंपनी के काफी चूंटी परसंट का रुए है और उसी थाओं परसंट है डिट ओल्मोश देट फ्री कंपनी है कंपनी के प्रिटाविल्टी कंसेस्टेंट्ली आप रॉफिट देखने कंपनी पर नाते जा रही है सोलो सो क्रोड का प्रफुना है रिजल्ट आने वाला है वह सकता है होफ़ोली है कि विटर जल राएगा पैसा बना यह आपका पैसा भी बना है तो बहुत चांस है कि कंपनी जो है यह निव्ज को लोग डाइजस्ट कर लेंगे आने वाले समय में यह फर्दर कुछ और ऐसा कुछ निव्ज नहीं आता है जिससे कुछ ऐसा है जो मार्केट को नहीं मालूम है कुछ दीरे दीरे कीजिए तो जिन्होंने बहुत ज़्यादा पॉश्ण लिया है वो पॉश्ण कर सकते हैं जिनके पॉर्टफोली में डैवर्सिफाइड किया हुआ है और आपको लाता कि पॉर्टफोली में उतना खराम नहीं किया है तो बहुत थोड़ा बहुत कॉंट्री आप पुकुक्सरस आतों रिजी चीव उतना सबीजिए क्योंकि स्ट्टॉक जब गिरता है कितना अवी कि इसकता है। कि ऊसले कि यह स्टावक कियों गिर रहा है बताया को सब्सक्राइबर पास क्या आए है उसका वह नहीं बताया टेक्निकल क्या है तरह थे क्नेट कीजिए जल्देवाज़ी मत कीजिए इसक्वर आपको पुरा आपको देते रहेंगे और यह आप चाहते हैं सीखना चाहते हैं तो हमारे वेबसाइट को हीजिए जग्दीजर.com वहाँ पर हमें क्लासे डिटेल मिल जाएगी क्लासे बेज़ किजिए आप रिभू देखा चाहते हैं तो गुगल पर जाएगे जग्दीज स्टॉर में क्लासे नकांसरेंसी वहाँ वीडियो कैसा लगा जो बताइए कहीं स्टक कर गया हैं कुछ हमने में सब्सक्राइब कर दिया या आपको लगता है कुछ आप में बदाना चाहिए आप कहीं किसी लेवल पर आप कॉमेंट कीजिए ऐसे किसी स्टॉक और फस गया है तो वहाँ भी कॉमेंट कीजिए